फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरी रसोई में आप सभी का स्वागत करती हूँ फ्रेंड, और मैं शेयर करने वाली हूँ meethiboondi की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा swadisht बना है फ्रेंड, एकदम खिला खिला सा बूंदी बनकर तैयार हो जाता है। बिना सांचे से मैं आपको बताना बताऊंगी फ्रेंड, एकदम परफेक्ट तरीके से, जिसे आप आसानी से बनाकर खा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, meethiboondi की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो बस मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 cup besan। तो नॉर्मल वाला besan है जो हमारे घर में हमेशा अवेलेबल रहता है। तो बस उसे अच्छे से मस्त छान दूंगी, जिसमें लमसन गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहे। तो ये देखिए अच्छे से मैं छान चुकी हूँ फ्रेंड। उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी 1.5 cup पानी। तो पानी को क्या करना है, besan में हमें थोड़ा थोड़ा सा कर कर मिक्स करते जाना है। ये देखिए पानी को मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा कर कर ही डाल रही हूँ और अच्छे से मस्त मिक्स करते जाऊँगी, जिसमें लमसन गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहे। इसीलिए फ्रेंड इसमें पानी को हमें थोड़ा थोड़ा सा कर कर ही डालते जाना है। ये देखिए हमें बहुत सारा पानी इसमें एक साथ डाल देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा पतला सा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा इसे मीडियम ही रखना है फ्रेंड। बहुत ही ज़्यादा इसे पतला सा नहीं करना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा सा रखना है। तो बस इसे मैं थोड़ा थोड़ा सा कर कर ही पानी को डालते जा रही हूँ besan का पेस्ट में। ये देखिए और अच्छे से मस्त इसे थोड़ा थोड़ा सा पानी कर कर इसे मिक्स करते जाऊंगी, ताकि इसमें जो लम्स एंड गुठलियाँ रहता है वो अच्छे से मस्त मिक्स होते जाए। ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसे आपको मिक्स करते जाना है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना ज़्यादा पीला है। आप इसे मस्त मिक्स करते जाओगे, मिक्स करते जाओगे तो लगातार तो जिसका कलर है वो बहुत ही ज़्यादा एकदम लाइट कलर आ जाएगा। तो besan अच्छे से मस्त फूल जाता है, तो इसीलिए हमें इसमें थोड़ा थोड़ा सा कर कर ही पानी डालना है। फ्रेंड मैंने इसमें सिर्फ 1.5 cup ही पानी डाला है। तो थोड़ा सा ही बैटर पतला रखना है फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा पतला बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो यहाँ पे कटोरी लीजिएगा और ये देखिए ऊपर आ चुका है, मतलब ये परफेक्ट है। besan को अच्छे से मैं मिक्स कर डाली हूँ और आप देख सकते हैं इसका कलर एकदम लाइट कलर हो गया है। तो फिर से आप तो फिर थोड़ा सा ये देखिए चेक कीजिएगा, ये परफेक्ट है। ये देखिए मिक्स हो चुका है। इतना ही आप, आपको पतला रखना है। तो इसे 20 मिनट के लिए मैं ढक कर रख दूँगी besan के पेस्ट को। यहाँ पे मैं कढ़ाई लूँगी, इसमें डाल दूँगी 2 cup पानी और 2 cup पानी डालने के बाद इसमें 2 cup डाल दूँगी शक्कर। तो मीठा आप थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हो फ्रेंड, पर 2 cup ही शक्कर इसमें परफेक्ट है। तो बस इसे मस्त अच्छे से मिक्स करते जाना है और 2 तार की चाशनी बनाना है। इसमें मैं डाल दूँगी 1 चम्मच फूड कलर yellow colour का और मस्त इसे अच्छे से मस्त चाशनी बना दूँगी। तो एकदम चिपचिपा सा चाशनी रखना है फ्रेंड। ये देखिए हाथों के आप चेक कीजिएगा, ये देखिए चाशनी परफेक्ट बनकर तैयार है। या तो फिर इसे भी समझ में ना आए तो यहाँ पे कटोरी लीजिएगा, उसमें आप चाशनी को डालकर देखिएगा फ्रेंड। ये देखिए उसके बाद इसे हाथों से चेक कीजिएगा, ये थोड़ा सा गर्म रहता है, या तो फिर इसे नीचे कर कर भी देखिएगा फ्रेंड, ये चाशनी बिल्कुल भी नहीं गिरेगा तो ये परफेक्ट बनकर तैयार है चाशनी आपका। तो ये देखिए, मैं नीचे आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए परफेक्ट चाशनी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड मैं इसे रख देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पे हम बूंदी बनाते हैं। तो बूंदी बनाने के लिए मैं यहाँ पे जो घर पर रखे रहते हैं फ्रेंड सामान उसी से बना रही हूँ। यहाँ पे आप ये जो छारा वाला ले सकते हो चम्मच, जो सभी के घर में अवेलेबल रहता है, या तो फिर कद्दूकस करने का ये भी साँचा ले सकते हो, या तो फिर ये जो पोहा धोने का रहता है फ्रेंड साँचा पानी जैसा कि हम डालते हैं ये भी ले सकते हो। ये देखिए इसमें भी छन्नी ये जाली बना रहता है। तो तीनों से ही मैं आपको बताना बताऊंगी फ्रेंड। तो ये देखिए यहाँ पे मैं चम्मच में डाल रही हूँ पेस्ट को और ऊपर रखना है फ्रेंड आपको चम्मच को और मस्त नीचे आपको डालते जाना है बूंदी को ऑयल में। तो ऑयल को अच्छे से गर्म कर लीजिएगा फ्रेंड, उसके बाद आप यहाँ पे मीडियम कर लीजिएगा। तो ये देखिए मैं किस तरह से डालती जा रही हूँ फ्रेंड। मेरा कढ़ाई छोटा है, आप यहाँ पे बड़ा वाला भी ले सकते हो। तो मस्त इसमें आप बहुत सारे बूंदी को एक साथ डाल सकते हो और इसे मस्त हमें अच्छे से ये देखिए अच्छे से हम इसे फ्राई करते जाना है बूंदी को। तो इसे ये बहुत ही ज़्यादा हल्का रहता है फ्रेंड, तो ध्यान दीजिएगा बहुत ही ज़्यादा इसे फ्राई बिल्कुल भी मत कीजिएगा। ये देखिए थोड़ा सा ये येलो कलर आ जाएगा तो ये परफेक्ट बूंदी फ्राई हो चुका है। तो आप इसे निकाल दीजिएगा। क्या रहता है फ्रेंड, ये बहुत ही ज़्यादा हल्का रहता है बूंदी, तो बहुत ही जल्दी से ये फ्राई भी हो जाता है। तो ध्यान दीजिएगा कच्चे बिल्कुल भी मत निकालिएगा, इसे अच्छे से मस्त थोड़ा सा इसे अच्छे से पीले कलर होते तक से अच्छे से फ्राई कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड मैं अच्छे से फ्राई कर चुकी हूँ, निकाल देती हूँ। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे फिर से जो बड़ा वाला साँचा था फ्रेंड उसे ले रही हूँ पोहा धोने का और इसमें भी डाल दूँगी पेस्ट को। और ये देखिए फ्रेंड इससे भी आसानी से बन जाता है, तो इसे भी आपको ऊपर रखना है और मस्त इसे भी बूंदी को इसमें डालते जाना है ऑयल में और अच्छे से मस्त मिक्स करते जाना है। तो ये देखिए फ्रेंड ये भी अच्छे से मस्त फ्राई हो चुका है। बूंदी को बहुत ही ज़्यादा हल्का रहता है फ्रेंड, एकदम कुरकुरा सा बनकर तैयार होता है। ये देखिए तो इसे भी निकाल दूंगी और यहाँ पे कद्दूकस करने का जो सांचा रहता है उसे भी डाल दूंगी। ये देखिए पेस्ट को और ऑयल में इसे भी अच्छे से मस्त ऊपर कर कर बूंदी के जैसे बनाती जाऊंगी। बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड। देखा ना फ्रेंड, घर में जो सामान अवेलेबल रहता है इसी से हम बूंदी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए इसे भी मैं अच्छे से मस्त फ्राई करूँगी, कच्चे बिल्कुल भी मत निकालिएगा फ्रेंड, इसे अच्छे से फ्राई कीजिएगा एकदम। बहुत ही ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना रहता, थोड़ा सा ये येलो कलर आ जाए तो परफेक्ट है, ये बूंदी बनकर तैयार है। तो लीजिए फ्रेंड इसी तरह से मैं सारी बूंदी को बनाकर तैयार कर डाली हूँ। आप देख सकते हैं इतना कुरकुरा सा बना है, ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड ये चाशनी को हम थोड़ा सा गर्म रहेगा फ्रेंड तभी आप इसमें डालिएगा, थोड़ा सा चाशनी ठंडा हो जाएगा फ्रेंड, तो इसे थोड़ा सा आप गर्म कर लीजिएगा। उसके बाद आप बूंदी में इसमें डालिएगा। तो थोड़ा सा गर्म है फ्रेंड चाशनी, तो मैं मस्त बूंदी में इसे डालती जा रही हूँ। तो सभी चाशनी को अच्छे से मैं इसमें मिक्स करते जाऊँगी।
तो इसे मिक्स करने के बाद आप इसे आधा घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। ये बूंदी अच्छे से मस्त खिला खिला सा हो जाएगा और चाशनी भी अच्छे से ये पी लेगा। तो अच्छे से मस्त इसे मिक्स कर दूंगी और मिक्स करने के बाद आधे घंटे के लिए मैं रख दूंगी। तो लीजिए फ्रेंड, बनकर तैयार है खीरा खिला सा meethiboondi की रेसिपी। आई होप फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ फ्रेंड आपको ये रेसिपी अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो फ्रेंड तो प्लीज़ ट्राई कीजिएगा बसंत पंचमी में। और कैसा लगा फ्रेंड आपको तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा। video पसंद आया होगा फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। जो भी नए मेरे चैनल में तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ फ्रेंड नई।